हेलो दोस्तों, मैं हूं सूर्यकांत, आपका उद्यान मित्र। Endless Nature इस मेरे यूट्यूब चैनल में मैं आप सभी दोस्तों का फिर से स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आज हम एक बहुत ही मीठी सुगंध वाले एक फूलों की प्रजाति के बारे में कुछ नई बातें जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, यह गार्डेनिया के फूलों का पौधा है, जिसे कॉमनली गंधराज या फिर Cape Jasmine भी कहा जाता है। इस गार्डेनिया प्रजाति में अलग अलग टाइप की मल्टीपल किस्में हैं, जिसमें जंगली पौधों के साथ बहुत सी हाइब्रिड या फिर क्रॉस वैरायटीज़ भी विकसित की गई है, जिसमें एक से चार इंच तक आकार में छोटे बड़े फ्लावर्स आते हैं। इस पौधे का साइंटिफिक नेम gardenia jasminoides है और रूबियासी या फिर कॉफ़ी परिवार में इन पौधों की एक सौ चालीस से भी ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती है। इनकी मल्टीपल अलग अलग किस्में अफ्रीका, एशिया और प्रशांत महासागर के द्वीपों में डिस्ट्रीब्यूट हुई है। यह गार्डेनिया जैस्मिनॉइड की प्रजाति मूल रूप से ईस्ट एशिया की मूल निवासी है, जिसमें पूर्वी हिमालय, साउथ चाइना, जापान और ताइवान का भौगोलिक प्रदेश समाविष्ट होता है। प्राकृतिक आवास में यह पौधे जंगलों में, पहाड़ों की ढलानों पर, घाटियों में, नदियों के किनारे, झाड़ियों के रूप में बढ़ते पाए जाते हैं। साथ में यह पौधे समुद्र तल से बारह सौ से पंद्रह सौ मीटर तक की ऊंचाई पर भी बढ़ते पाए जाते हैं। इस सुंदर गार्डेनिया के पौधे को कॉमनली गंधराज, इंद्र कमल, अनंत, Gardenia Augusta, Gardenia grandiflora, Gardenia Florida, Cape jasmine ऐसे नामों से जाना पहचाना जाता है। इनके जीन्स को गार्डेनिया यह नाम एक स्कॉटिश बॉटनिस्ट अलेक्जेंडर गार्डन के सम्मान में दिया गया है। दोस्तों, इस गंधराज या फिर गार्डेनिया पौधे की खास पहचान इनके फूलों की मनभावना और चित्त को प्रसन्न कर देने वाली खुशबू है। इन फूलों में एक ऐसी मीठी और मनभावन सुगंध होती है जो इन्हें सूंघने से या फिर इनके पास से गुजरने से महसूस होती है। इस पौधे पर खिलने वाले व्हाइट कलर्स के फ्लावर आकार में पिनव्हील टाइप के होते हैं, जिन्हें सुदर्शन चक्र जैसा भी माना जाता है। दूसरे गार्डेनिया के फूलों की तुलना में यह फूल आकार में बड़े होते हैं, जो लगभग तीन से चार इंच डायमीटर में डेवलप होते हैं। इन फूलों में समान रूप से लगभग सात से नौ पंखुड़ियाँ होती है। कुछ किस्में जैस्मिन की तरह डबल पेटल्स वाली भी होती है। यह फूल पौधे पर सिंगल कलियों के साथ अकेले खिलते हैं, गुच्छों में नहीं खिलते। फूल खिलने के बाद जब एक मैच्योर स्टेज में आ जाता है तो इस तरह हल्के पीले रंग में बदल जाता है और खिलने के बाद जब यह हल्के पीले रंग में डाइवर्ट होने लगते हैं तो वह मुरझाने के पहले की प्रोसेस होती है। इसके बाद यह फूल इस तरह मुरझा जाते हैं।
फूलों के मुरझाने के बाद चाहे तो हम इन्हें प्लांट से रिमूव भी कर सकते हैं। इसका मेन फ्लावरिंग सीजन साल में लगभग दो बार आता है, जिसमें स्प्रिंग सीजन के बाद गर्मियों के दिनों में इस पर फ्लावरिंग होती है और उसके बाद शरद ऋतु या फिर सर्दियों के दिनों में भी इस पर फ्लावरिंग होती है। अभी दिसंबर मंथ चल रहा है और इस पौधे पर काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग है। वैसे देखा जाए तो इनकी अलग अलग किस्मों में सीजनल ब्लूमर और कुछ बारहमासी वैरायटीज़ भी आती है। दोस्तों, प्राकृतिक आवास में यह पौधे न्यूट्रिशन अनुसार दस से बारह फीट तक की हाइट में बढ़ते हैं या फिर उससे भी कुछ ज़्यादा ऊंचाई में बढ़ सकते हैं। ज़्यादातर क्रॉस या संकर वैरायटीज़ के बजाय जंगली किस्मों में इतनी ऊंचाई पाई जाती है। हमारी प्लांट गैलरी में पॉट्स या कंटेनरों में यह पौधा एवरेजली न्यूट्रिशन की आपूर्ति अनुसार चार से पाँच फीट तक ऊंचाई में बढ़ता पाया जाता है। मैंने शूट किया हुआ यह पौधा तकरीबन पाँच फीट तक की ऊंचाई तक पहुंच चुका है। ज़्यादातर जंगली पौधे जो एक परिपक्व ऊंचाई तक बढ़ते हैं वह न्यूट्रिशन की आपूर्ति अनुसार प्रतिवर्ष लगभग डेढ़ से दो फीट बढ़ते हैं। इसकी पत्तियां इस तरह अंडाकार शेप में गहरी हरी और चमकदार होती है। पत्तियों का ग्लॉसी लुक पत्तियों की ऊपरी सतह पर होता है और पत्तियों की ऊपरी सतह पर ही मुख्य और उपशिराएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। चमकदार पत्तियां स्टेम पर अल्टरनेट शेप में व्यवस्थित होती है। इस गार्डेनिया के पौधे में सुगंधित फूलों के साथ इनकी चमकदार पत्तियां भी एक खास आकर्षण होती है। दोस्तों, इसकी सनलाइट नीड के बारे में देखा जाए तो ज़्यादातर यह पूर्ण सूरज की रोशनी में बढ़ने वाला पौधा है। साथ में बड़े पेड़ों से छनी हुई सूरज की पार्शियल सनलाइट में भी यह पौधे अच्छे से सर्वाइव कर सकते हैं। लेकिन हमेशा के लिए शेडी एरियाज़ में इस गंधराज के पौधे को ना लगाए, क्योंकि फ्लावर्स प्रोड्यूस करने के लिए इस पौधे को सूरज के रोशनी की ज़रूरत होती है। ज़्यादातर अपने अपने भौगोलिक एरियाज अनुसार इन पौधों को पॉट्स, कंटेनर या आउटडोर गार्डन में सनी लोकेशन में हमें लगाना चाहिए। गर्मियों के दिनों में जहां सूरज की तेज झुलसाने वाली किरणें होती है, वहां इनके गमलों के मूवमेंट हम थोड़े से पार्शियल सनलाइट वाली जगह कर सकते हैं। मैंने शूट किया हुआ यह पौधा टोटली आउटडोर गार्डन में है और काफ़ी हेल्दी है, इसलिए इस पौधे के सनी लोकेशन के लिए ज़्यादातर पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में हमारे घर के साइड का बालकनीज का साउथ ईस्ट या साउथ वेस्ट लोकेशन होना चाहिए और ठीक इसके विपरीत पृथ्वी के दक्षिण गोलार्ध में भी नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ वेस्ट लोकेशन होना चाहिए। दोस्तों, इस गार्डेनिया की वाटरिंग नीड मीडियम कैटेगरी में आती है। इनकी जड़ों के पास एक आइडियल मॉइस्चर हमें मेंटेन करना होता है। ज़्यादातर पॉट्स या कंटेनरों के पौधों को टॉप सॉइल सूखने के बाद हमें पानी देना चाहिए। साथ में इनकी जड़ों के पास हम एक जैविक मल्चिंग भी कर सकते हैं, जिससे गर्मियों के दिनों में बाष्पीभवन रेशो कम होने के कारण इनकी जड़ों के पास हमेशा एक नमी बनी रहती है। लेकिन कभी भी इन पौधों को ओवरहेड वाटरिंग ना करें।
जिससे पत्तियां पीली पड़ने के साथ जड़ों के हेल्थ को भी नुकसान पहुंचता है, जिससे प्लांट का हेल्दी साइकिल खतरे में आता है। इसलिए हर बाग प्रेमी के लिए पौधों की कैटेगरी अनुसार हर पौधे की ज़रूरत अनुसार उसकी जड़ों के पास एक आदर्श नमी वाली स्थिति को मेंटेन करने की टेक्निक को सीखना एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात होती है, क्योंकि हर पौधे का फाउंडेशन उनकी जड़ें होती है, जिनके हेल्दी विकास के कारण ही ऊपरी सतह पर पौधा फलता फूलता है। दोस्तों, इस गार्डेनिया पौधे के फर्टिलाइज़र नीड के बारे में देखा जाए तो फर्टिलाइज़र में N P के बेस मेंटेन करने के साथ इनके मेन फ्लावरिंग सीजन में इन पौधों को फास्फोरस युक्त खाद हमें देनी है। पॉट प्लांट्स के लिए पॉटिंग मिक्स सॉइल बनाते समय ही उनके गमलों में एक भाग पूरी तरह से जैविक खाद होनी चाहिए और ज़्यादातर एक मंथ के अंतराल में बीच बीच में N P के बेस मेंटेन करने के साथ फास्फोरस बेस खाद इन पौधों को हमें देनी है। फास्फोरस बेस खाद पौधों का अंदरूनी विकास करने के साथ साथ उन पर काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग लाती है। दोस्तों, कीट या डिजीज़ के बारे में देखा जाए तो इन पौधों पर mealybugs, aphids, white flies, spider mite जैसे कीटों का प्रभाव कभी कभार दिखाई देता है। उनके नियंत्रण के लिए कीट के प्रभाव अनुसार ऑर्गेनिक बेस में हम नीम ऑयल या देसी गाय के गौमूत्र का शुरुआती चरण में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर रोग का प्रभाव ज़्यादा है और वो जैविक पेस्टिसाइड से कंट्रोल में नहीं आते हैं तो केमिकल पेस्टिसाइड में हम रोगोर और हमला जैसे पेस्टिसाइड का पर लीटर पानी में टू एम एल के प्रमाण से छिड़काव कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर एक रूटीन के तहत जैविक पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करना हमारे लिए और हमारे पर्यावरण के लिए भी नुकसानकारी नहीं होता। दोस्तों, ज़्यादातर आउटडोर गार्डन में लगाए गए इस गार्डेनिया के पौधे को फ्लावरिंग के बाद हम मनचाहे आकार में प्रूनिंग भी कर सकते हैं, जिससे पौधे पर नए शूट्स आने के साथ रोगग्रस्त पार्ट को हम प्लांट से रिमूव कर सकते हैं। इस गार्डेनिया के पौधे का प्रोपगेशन हम इनके स्टेम कटिंग से कर सकते हैं। साथ में इनके फ्लावरिंग के बाद इन पर फल लगते हैं। मदर प्लांट पर लगे हुए पके फलों के बीजों से भी हम इन्हें प्रोपोगेट कर सकते हैं और साथ में लोकल नर्सरी से भी एक अच्छा हेल्दी पौधा लाकर उसे हम ग्रो कर सकते हैं। स्टेम कटिंग से लगाए गए पौधों की तुलना में बीजों से उगाए गए पौधों में फूल आने में दो से तीन साल लग सकते हैं। दोस्तों, एक रिसर्च के अनुसार एक आदर्श मेंटेनेंस वाली स्थिति में हमारे आउटडोर गार्डन में इस गार्डेनिया का जंगली पौधा चालीस से पचास साल तक भी जीवित रह सकता है और इन फूलों को दिया हुआ गंधराज नाम और इन फूलों की मनभावन मीठी खुशबू की अनुभूति एक बहुत ही लंबे समय तक यह पौधा हमें दे सकता है। अच्छा तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास के बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नई नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिलती रहेंगी। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नया पौधा और उससे जुड़ी कुछ नई जानकारी के साथ। Till then, good bye, Om Sai.